हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे बहुत ही एक अहम मुद्दा है जो भी सॉल्व नहीं हो पाया है, लेकिन फ़िलहाल सॉल्व ही है। लेकिन देखिए क्या है मुद्दा, नीट यूजी एग्ज़ाम को लेकर के है। नीट यूजी एग्ज़ाम जो 2024 की परीक्षा है वह 5 मई को NTA के द्वारा कंडक्ट कराई गई सुचारू रूप से। कंडक्ट कराते ही बहुत सी जगह पर अनियमितता पाई गई, बहुत से स्थानों पर पेपर में धांधली गर्दी हुई, यहाँ तक कि कहीं कहीं पर तो पेपर एक दिन पहले ही आउट हो गया था। पहले ही पटना, इधर बिहार में अलग-अलग स्थानों पर भी पेपर हिंदी की जगह अंग्रेजी में बटे, ये सब आप लोगों ने सुना। सब कुछ चलता हुआ, लेकिन NTA से जब पूछा गया तो NTA ने साफ नकारा कि नहीं, हमारे तरफ से कोई दिक्कत नहीं है, पेपर लीक नहीं हुआ है। तो ये मुद्दा आज ये है कि क्या वाकई में पेपर नहीं लीक हुआ है, या जो NTA करता चला आ रहा है ये क्या सही है, क्या कोई मनमानी नहीं है, कोई इसको रोकने वाला टोकने वाला कुछ है ही नहीं, ये आखिर है क्या? आज हम लोग इसी पर बात करेंगे, क्योंकि जो ये NTA का एग्ज़ाम है ना, ये कोई छोटा मोटा एग्ज़ाम नहीं है, बहुत बड़ा, ये इंटरनेशनल लेवल का एग्ज़ाम है। और इस तरह के एग्ज़ाम में अगर इस तरह की अनियमितता पाई जाएगी तो लोगों का विश्वास हट जाएगा। बच्चे दो दो साल, तीन तीन साल, चार चार साल, पाँच पाँच साल लगातार मेहनत करते हैं और उनके साथ में ये जो खिलवाड़ हो रहा है, ये खिलवाड़ ठीक नहीं है। <clears throat> जैसे जब अपील दायर हुई, अपील हुई सुप्रीम कोर्ट में, तो बताया गया कि ठीक है, NTA अपना जो कार्य है वो करता रहे, इसकी सुनवाई जुलाई में होगी। जुलाई का नाम सुनते ही NTA ने अपने कार्यक्रम को और बढ़ा दिया, जल्दी से फास्ट किया। क्या किया? जल्दी से आंसर की निकाल दी। आंसर की निकालने के तत्पश्चात ही तुरंत रिजल्ट घोषित कर दिया, और रिजल्ट भी उस दिन घोषित किया <laughs> चौदह जून को रिजल्ट घोषित होना था, लेकिन अपने डेट से पहले ही चार जून को ही घोषित कर दिया, क्योंकि जानते हो कि चार तारीख को दो रिजल्ट आने थे, एक तो रिजल्ट प्रधानमंत्री की थी, तो उसी दिन उन्होंने कहा कि अपना उल्लू क्यों ना सीधा कर लिया जाए, लाओ आज ही दिन घोषित कर दिया जाए, और आनन फानन में उन्होंने अपना रिजल्ट घोषित कर दिया।
आप हालांकि कोई रिजल्ट पर कोई रोक लगा नहीं सकता, क्योंकि कोर्ट का आदेश है कि आप अपना काम नियमित रूप से चलाते रहें। तो अब झूठे तो तसल्ली है, ये 24 लाख लड़के जो बैठे हैं इनके साथ में झूठा खिलवाड़ क्यों किया जा रहा है? आपने देखा कि अभी तक ये रिकॉर्ड बना है नीट में, नीट की परीक्षा में अभी तक दो लड़के, तीन लड़के, दस लड़के फुल मार्क पाते थे। आज देखिए सेवेंटी सिक्स यानी सिक्सटी सेवन, यानी सिक्सटी सेवन यानी सड़सठ लोग हंड्रेड परसेंट रिजल्ट पा गए। बोलो, ठीक है, अच्छी बात है। सात सौ बीस बटे सात सौ बीस मिला है, मेहनत किया है, ठीक है। लेकिन देखिए अब यहाँ पर कुछ देखने योग्य बातें हैं कि जैसे बहुत से लड़कों को रोल आ, आ, उसको नंबर मिले हैं एक सात सौ उन्नीस, सात सौ अट्ठारह, ये कैसा नंबर मिला है? आप जानते हैं कि NTA जो ये संचालित करवाती है परीक्षा, इसमें एक नंबर, ये प्रत्येक क्वेश्चन आपका 180 क्वेश्चन का होता है और प्रत्येक 180 क्वेश्चन को चार नंबर सही पर दिए जाते हैं। तो अठारह चौक बहत्तर यानी सात सौ बीस नंबर हो गया। लेकिन अगर आप माइनस मार्किंग करते हैं तो माइनस एक नंबर काट लिया जाता है। तो माइनस एक नंबर काटा जाएगा क्योंकि आपने गलत किया, क्यों किया, और चार नंबर आपका और कटेगा क्योंकि गलत हुआ। ये माइनस मार्किंग दंड है, माइनस मार्किंग वन प्लस फोर होता है, यहाँ चार नंबर तो कटेगा ही कटेगा, तो यानी गलत पर आपका पाँच नंबर कटेगा ना। तो किस हिसाब से अगर मान लीजिए क्वेश्चन छोड़ दिया गया तो उसमें जीरो नंबर दिया जाएगा, तो जीरो नंबर दिया जाएगा तो चार नंबर कटेगा, चार कटेगा ना। तो सात सौ उन्नीस कहाँ से आया, सात सौ अट्ठारह कैसे मिल रहे हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा। बड़ा ही <laughs> ये जो NTA इस बार कर रही है बहुत ही धांधले कर दी है। हम तो कह रहे हैं कि बिल्कुल धांधले कर दी है, पूरा का पूरा मनमानी है। अंधेर नगरी चौपट राजा, सुनो है ना कहानी आप लोगों ने सुना होगा, अंधेर नगरी अनबूझ राजा। तो सिर्फ अंधेर ही अंधेर है इस नगरी में, अब अंधेर ही अंधेर है। कोई कुछ बोलने वाला नहीं है, कोई चूं तक नहीं करने वाला, वो जैसे कि जैसे मर्जी वैसे कर रहा। अब जो पुलिस पकड़ी है ना बिहार में, तो क्या उसके पास साबुत नहीं है? अब साबुत के साथ में तो गिरफ्तार किया गया है, लेकिन NTA को नहीं मानना है ना, कोई सरकार एक्शन ले रही है, कोई भी एक्शन आपके खिलाफ यानी NTA के खिलाफ नहीं ले रहा है। यहाँ तक कि कोई भी ये इस शब्द को कहने को तैयार नहीं है कि कुछ नीट में गड़बड़ी हुई है। ठीक है, सब अपने ताल ताल में लगे हैं, कोचिंग वाले, बड़ी बड़ी कोचिंग वाले अपने ताल में लगे हैं, जल्दी से सत्र चालू हो, हम नया टॉपिक स्टार्ट कर दें। हम्म, तुम्हारी आवाज़ को कोई सुनने वाला नहीं है। तो अब <coughs> क्या करना है, या तो आप अपनी आवाज़ को ऊंचे तक लेकर के जाओ या तो चुप्पी मार के बैठ जाओ। क्या करना है कि जैसे सबके कटेगा ऐसे आपका भी होगा। लेकिन ये इतनी बड़ी धांधलेगर्दी गुंजाइश नहीं है अब अब बिल्कुल पानी सर के ऊपर हो गया है और आप लोग आवाज़ उठाएं। हम तो साफ कहते हैं कि पारदर्शिता, आप लोग लोग कहते हैं कि पारदर्शी है, बिल्कुल NTA पारदर्शी है, NTA कुछ करवा पा रही है, सब कुछ करवा पा रही है, सब कुछ सक्षम है, तो आखिर है क्या? कुछ अगर गलती नहीं है तो क्यों सवाल उठ रहे हैं? हुँ? सवाल उठ क्यों रहे हैं? क्वेश्चन क्यों बन रहा है? कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, कुछ ना कुछ तो है। अब चाहे वो कम हो या ज़्यादा हो, लेकिन कम से कम कोई सुने तो इसको, बच्चों को, स्टूडेंट्स को कोई तसल्ली तो दे कि किस तरह से इसमें अनियमितता आई है। हाँ, हम इसको एक्सेप्ट कर रहे हैं। आप दूर से पल्लू झाड़ रहे हैं कि नहीं नहीं कोई दिक्कत नहीं है, चलिए हमने सब पूरा सही से पारदर्शिता पारदर्शी तरीके से मैंने अपने एग्ज़ाम को क्रैक किया है, ठीक है। तो भैया जब तक इसमें कोई सरकार नहीं इन्वॉल्व होगी, कोई कड़ा कदम उठाएगा नहीं, तब तक ये तो 2024 की बात है, 25 में भी ऐसा होगा। और अभी आपने सुना होगा कि जो माफिया पकड़ा गया था उसने कहा था कि नीट का एग्ज़ाम, नीट को मतलब लीक करवाना ही करवाना है, हम लीक नीट करवा देंगे, मतलब नीट की परीक्षा लीक होगी, और देखिए उसने करवा दिया। तो माफिया तो एक से एक बैठे हैं भैया। जब इतने पर आपने कुछ नहीं कर पाया तो अब तो सीधे सीधे से ये बात जान लीजिए कि अब क्या होगा। जिसके पास पैसा है वो तो आगे बढ़ेगा और जिसके पास पैसा नहीं है वो केवल सपना ही सपना रह जाएगा। तो इसलिए आप लोग मेहनत तो करते ही हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपका कोई साथ देने वाला नहीं है। साथ कोई देगा नहीं तो आप आगे बढ़ नहीं पाओगे, तो समस्या है, आप जा कर के फिर लौट आओगे। क्योंकि जब ज़्यादा आप ये जब चीटिंग हुई है तो ज़्यादा मेरिट भागेगी, जो लड़के हैं वो सेलेक्ट हो जाएंगे और आप लोग रह जाओगे, ठीक है। क्योंकि जो आपकी ये, अब देखिए इसमें गोलमाल क्या है कि जो आपकी जो सीट बचेगी उसको प्राइवेट खरीदी जाएगी, ज़्यादा से ज़्यादा प्राइवेट तो ज़्यादा से ज़्यादा धन मिलेगा, डोनेशन देना पड़ेगा और उसमें कमाई हो जाएगी, यही केवल चक्कर है। लेकिन ये कोई ठीक नहीं है, ये बहुत बड़ा एग्ज़ाम है और हर बच्चे का सपना होता है कि जिन बच्चों का सपना है कि हम एक अच्छे से अच्छे डॉक्टर बने, तो इस तरह से डॉक्टर बनने से क्या फ़ायदा है। जहाँ पैसा खरीद करके आप डिग्री ले लोगे तो वहाँ से क्या आप हासिल कर लोगे। इसलिए हम अपने इस वीडियो के माध्यम से बताना चाहते हैं सभी से, हम ये किसी बच्चे के अगेंस्ट नहीं है। आपने मेहनत किया है, आपका रिजल्ट अच्छा होगा, पक्की बात। चाहे एक बार रिजल्ट हो, चाहे एक बार एग्ज़ाम हो, चाहे दो बार एग्ज़ाम हो, एग्ज़ाम आप क्रैक कर सकते हैं। अगर आपने 700 लाए हैं इस बार तो 700 कम नहीं होगा, लेकिन उनको भी ध्यान में रखो जिसके साथ अनियमितता हुई है, ठीक है। <coughs> तो देखिए जुलाई में कुछ होने वाला है। अब जुलाई में क्या होने वाला है, तब तक काउंसलिंग डेट आ जाएगी। काउंसलिंग डेट तो आ ही गई है। अब धीरे धीरे अपना कार्यक्रम वो चला रहा है NTA, धीरे धीरे एडमिशन शुरू हो जाएगा और टाई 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 फीस फीस ख़त्म हो जाएगा। फिर 24 का आ गया 25, 25 में भी बहुत बड़ा माफिया सब, जब इतना नहीं हुआ तो और आगे हो जाएगा, बहुत बड़ा टांडो होगा, फिर धीरे कुछ नहीं होगा, फिर ऐसे चलता रहेगा। तो ये तो अब रेन केन हो जाएगा, जिसको कहते हैं आम बात, ठीक है। आप इस परीक्षा का अगर मतलब नहीं करना है, अगर आपको कुछ नहीं करना है, सरकार को कुछ नहीं करना है, अगर एक्शन नहीं ले रही है, तो अब इसका कोई मतलब नहीं रह जाएगा। धीरे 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 मनमानी जो जैसा होगा वो वैसा करेगा। और बच्चों का या और सभी का सपना क्या होगा वो तो भविष्य में जाने, भविष्य में क्या होगा वो तो देखा जाएगा, लेकिन ये बहुत अच्छी बात नहीं है, ठीक है। इसलिए हमें चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा आवाज़ उठाएं और ये चीज़ आगे तक पहुँचे ताकि इसका कोई लाभ मिले, ठीक है। और आपके पास कुछ खोने को अब है नहीं, अब आपको एक ही चीज़ करना है कि अगर आप सेलेक्टेड हो रहे हैं तो तो अच्छी बात है, काउंसलिंग की तैयारी करें, और अगर आप सेलेक्ट नहीं हुए हैं तो अब आप पुनः पढ़ाई पर जुट जाएं, क्योंकि जुलाई में क्या होगा, किस करवट ऊँट बैठेगा, ऊँट किस करवट बैठ रहा है, कोई पक्का नहीं है कि आपका री एग्ज़ाम हो ही जाए या आ, अब री एग्ज़ाम तो बहुत ही पाँच परसेंट है कि री एग्ज़ाम होगा, क्योंकि कोई बात ही मानने वाला नहीं है। तो अब आपकी भलाई इसी में है, क्योंकि अब आप पढ़ते रहें और अपने जो आपका सिलेबस है उसको मेंटेन रखें तो और भगवान भरोसे पढ़ते रहो। देखना है सफलता मिलती है कब मिलती है। इस तरह से धांधले करती रहेगी तो शायद कब मिलती है भगवान जाने, लेकिन अगर कुछ कदम, कड़ा कदम, कोई कठोर कोई उपाय होता है तो आप में, आपके पक्ष में होगा। तो जो हो गया है वो तो आप काउंसलिंग की तैयारी करें, और जो नहीं हुए हैं उनके लिए भैया आप मेहनत करें और फिर अगले 2025 की तैयारी करें। शायद जुलाई में कुछ हो, तब तक तो काम हो चुका होगा, लेकिन ठीक है, कुछ जुलाई तक हौसला बनाए रखें और मेहनत करें, मेहनत करें और आप आगे बढ़ें। यही हम लोगों का मतलब विचार है। और ठीक है, अगर ये आ, आपकी आवाज़ अगर आगे जाएगी तो कोई इस पर विचार करेगा तो हो सकता है कि कुछ सुनवाई हो। फिर देखना है क्या होता है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।